इसमें अभी bottom formation process चालू है, लेकिन अभी bottom confirm नहीं हुआ है, अगर आप portfolio के लिए ले रहा हो, तो मेरा advice है कि आप इस बार थोड़ा wait कर लो, अगर 550 के उपर ये closing देता है, तो वहाँ पे inverted add and shoulder price pattern बनेगा, और उसके उपर 550 के उपर closing देता है, तो वहाँ से तकरीबल इसमें 700 तक का move आ सकता है, तो currently क्यूंकि अभी bottom confirm नहीं हुआ है, तो आप अगर fresh buying करना चाहते हो investment के लिए, तो 550 के उपर एक बार closing आ जाने दो, तब आप add करना, जभी भी 550 के उप पर closing आ है, तो वहाँ से आपको minimum 700 तक का move मिल सकता है, और क्यूंकि यह sector अभी चल रहा है, यह sector के लिए अभी काफी tailwinds है, और काफी favorable environment है, तो engineering और capital goods sector अभी काफी limelight पे है, लेकिन आप इसमें अगर बड़े players में देखो, जैसे हमने L&D suggest किया तो के शुरुवात में, त क्योंकि extreme में इन्होंने बताया हुआ है कि यह sector में काफी difficult है रहती है, अगर यह sector का timing अच्छा नहीं होता है, तो अगर आप 550 के ऊपर आप जाता है, तो भी आप ही add करिए, वो मेरा advice रहती है, तो यह थी रहा है, ISGEC, Heavy Engineering के ऊपर सर ने बता दिया है कि किस तरीके से देख क्या suggestions है इस वक्त इस पर? Sir, FM God's